आज से भारत और श्रिलंका के 20 टीटवंटी सिरीज का आगाज हो चुका है और दोनों ही टीमें पूरे दमखम के साथ मैदान में उतरी इससे पहले रोहिश श्र्मा की कप्तानी में टीम इंडिया ने वेस्ट इंडीज को 30 से मात दिया और अप श्रिलंका की टीम को भी क्लीन स्वीप करने की रादे से रोहिश श्र्मा अपनी टीम के साथ मैदान पर उतरे हैं आपको बता दे श्रिलंका ने टोस जीत कर पहले गेंदबाजी का फैसला लिया और भाते टीम ने इसका बखू भी फाइदा उठाया अंदाजा इसी बात से लगाए जा सकता है कि मातर पांच उबर में ही टीम इंडिया ने टीम के स्कोर को 50 रन के पार पहुचा दिया जिसमें एक तरफ इशान किशन तो दूसरी तरफ रोही शर्मा शांदार बल्लेबाजी करते हुए दिखाई दी हलांकि रोहिश शर्मा तो आराम से बल्लेबाजी कर रहे थे लेकिन दूसरी तरफ इशान किशन ने मैदान में उतर देही चोके और छको की जड़ी लगा दी अंदाजा इसी बात से लगाय जा सकता है कि मातर 49 रन बनाने के लिए इशान किशन ने पांच चोके और दो शांदार छक्के जड़ दिये जिसे देखकर रोहिश शर्मा भी हैरान थे वो तो बस इशान किशन की शोट को बाउंडरी के बाहर ही देख रहे थे दूसरी तरफ शिललंका की गेंदवाज भी इशान के सामने गेंदवाजी करने से घबरा रहे थे लेकिन इशान कहा रुकने वाले थे उन्होंने पहले ही मैच में ताबर तोड अर्ज शतक जड़ दिया अब देखना होगा कि इशान किशन और रोहिश शर्मा की ये शिललंका की सामने कितना बड़ा लक्ष ये खड़ा करती हैं तो आप इस वीडियो को शेर कीजिए और जुड़े रहे हैडलाइन स्पोर्ट्स के साथ